Hello everyone, मैं हूं ममता और स्वागत है आपका Kalakari Hub में।
तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Teej special sattu ke laddu ki recipe. वैसे तो तीज पर हर जगह अलग-अलग रेसिपीज़ बनती हैं, लेकिन ये है राजस्थान के Teej special sattu ke laddu ki recipe. Rajasthan में sattu ke laddu तीज पर बहुत ज़्यादा बनाए जाते हैं और ये टेस्टी भी बहुत है, हेल्दी भी बहुत है और बनाने में बहुत ही आसान। सिर्फ पाँच मिनट लगेंगे और आप इनके लड्डू बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं जल्दी से रेसिपी की तरफ।
फ्रेंड्स, अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, आगे शेयर ज़रूर करना और भी interesting रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलते हैं वीडियो की तरफ।
तो sattu ke laddu बनाने के लिए हमने लिए हैं यहाँ पर डेढ़ कप भुने हुए चने। ये भुना हुआ जो चना आता है जिसके ऊपर ब्राउन वाला छिलका होता है, वही है ये। बस ये चना दो टुकड़ों में है, मतलब भुने हुए चने की जो दाल टाइप से है ये। आप साबुत भी ले सकते हैं, उसका छिलका आपको निकालना पड़ेगा। तो चलिए, ये मैंने डेढ़ कप लिया है, तो इसको हम ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और हमें इसका फाइन पाउडर बनाना है। इसको अच्छे से पीस लें आप, और आप ना इसको एकदम लगातार ना चलाते रहें, रुक रुक कर चलाएं। और ये लीजिए, इसको मैंने पीस लिया। आप एक इस टाइप से कोई छलनी रख लें और उसमें से हम इसको छान लेंगे। छान इसलिए रहे हैं कि बीच में कोई टुकड़ा ना रह जाए और कोई इसकी वजह नहीं है, सिर्फ बीच में टुकड़ा ना रहे। आप वैसे चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। और इस तरीके से आप इसको छान लें। ये आसानी रहती है, कोई टुकड़ा हो तो बीच में पता चल जाता है। ये देखिए, थोड़ा मोटा-मोटा रह गया था, तो इसको भी मैं ग्राइंडिंग जार में डाल दूंगी। और जो हमारा दूसरा बचा है, आधा जो बचा हुआ भुना हुआ चना है, इसको पीसेंगे, इसके साथ ही पिस जाएगा। तो चलिए, इसका भी हम बढ़िया से फाइन पाउडर बना लेंगे और इसको भी हम उसी तरीके से छान लेंगे। ये देखिए, ये छान लिया है हमने, ये थोड़ा सा मोटा-मोटा बच गया, इसको हम अलग निकाल देंगे। इस ये अगर बीच में आएगा ना, लड्डू के बीच में खाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए ये प्रोसेस ज़रूरी है। तो चलिए, इसको तो हमने पीस लिया है और अभी हम इसको कढ़ाई में डालेंगे और इसको थोड़ा सा हमें ना भूनना है। लो फ्लेम पे भूनें, ये ज़रूर ध्यान रखें। गैस का फ्लेम आप हाई बिल्कुल ना करें, लो फ्लेम पर रखें और लगातार चलाते रहें। सिर्फ दो मिनट आपको भूनना, दो से तीन मिनट कर सकते हैं। हल्की हल्की खुशबू आने लग जाएगी और थोड़ा थोड़ा कलर भी चेंज हो जाएगा। इस तरीके से चलाएं आप इसको, लगातार चलाएं, बिल्कुल भी ना बीच में छोड़ें और लो फ्लेम पर चलाएं। बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी इससे। इसको सेक लेने से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। वैसे तो ये चने भुने हुए हैं, पर इसमें थोड़ा बहुत कोई मॉइस्चर हो तो वो भी चला जाएगा और बहुत अच्छी खुशबू, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये प्रोसेस ज़रूर करें आप, सिर्फ दो से तीन मिनट लगेंगे। तो ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा रंग भी चेंज हो गया है और अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद भी उसको चलाएं थोड़ा। अभी हमने एक पैन में एक चम्मच घी लिया है, एक छोटा चम्मच, और इसमें हमने थोड़े से बादाम डाल दिए हैं। इनको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे हम।
रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट्स जब आप laddu वगैरह में डालते हैं ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और थोड़े से काजू भी डाल देंगे। काजू बाद में इसलिए डालें क्योंकि काजू जल्दी भुन जाते हैं, तो बादाम को पहले डालें और बाद में काजू। और ये मैंने चिरौंजी डाली है। चिरौंजी तो बस आपको कुछ सेकंड के लिए ही रोस्ट करनी है, गैस का फ्लेम ऑफ कर दें, जो थोड़ा बहुत पैन गर्म है उसी में हो जाएगा। और ये हमारा सत्तू ठंडा हो गया है, इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। इसको ठंडा होना बहुत ज़रूरी है, जब भुन जाए तो ठंडा होने के लिए रख दें। अभी हमने इसमें शुगर डाल दी है। ये हमने आधा कप शुगर ली है, डेढ़ कप हमने वो चना लिया था तो हमने इसमें आधा कप चीनी लिया, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये ड्राई फ्रूट्स भी इसमें मैंने डाल दिए हैं, उनको मैंने कट कर लिया था रफली, बहुत बारीक बारीक नहीं, मोटा मोटा कट कर लें भूनने के बाद। और अब हम इस मिक्सचर को थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। ये बढ़िया से मिक्स हो गया। अब हम इसमें घी डालेंगे। ये मैंने आधा कटोरी घी ली है, मतलब आधा कप घी लिया है ये समझ लीजिए। और इसको हमने थोड़ा सा डाला है पहले, थोड़ा सा बचा लिया है, मतलब हाफ डाल लिया है। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो हाफ बचा था वो भी हम इसमें डाल देंगे, तो आधा कप इसमें घी लगेगा। और अच्छे से इसको मिक्स कर लें। ये देखिए इस टाइप का हो जाएगा। जब आप इसको इस तरीके से बांधने लगेंगे ना तो ये laddu बंधने लग जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। इसमें आधा कप घी तो ज़रूर ही लगेगा, क्योंकि कम घी से ना ये गले में चिपकने लग जाता है laddu, तो आधा कप घी तो अच्छा लगेगा और बढ़िया से बाइंड भी होंगे laddu और बहुत ही टेस्टी लगेंगे खाने में। तो ये देखिए इस तरीके से आप laddu बना लें। ये laddu बना लिया है हमने और इसी तरीके से हम सारे laddu बना लेंगे। laddu में ना एक शाइन आने लग जाएगी। ये देखिए हमारे laddu बन गए हैं सारे, बहुत ही टेस्टी laddu बने। और देखो पाँच मिनट मुश्किल से लगे होंगे और आपके sattu ke laddu बनकर रेडी हैं। तीज पर आप ये रेसिपी ज़रूर बनाएं, सबको बहुत पसंद आएगी और बनाने में भी आसान है, कम समय में बनकर रेडी हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी कर लें।